देहरादून के मेयर के बारे में एक अजीबो गरीब खबर देखने को मिल रही है। suniluniyalgama 2018 में बताया जा रहा है उनकी मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टीज की कीमत थी 2.25 करोड़। और अब ये बताया जा रहा है कि पिछले आ, कुछ वर्षों में मतलब 2018 से अब तक इन्होंने 11 प्रॉपर्टीज ऐसी खरीदी हैं जो मार्केट रेट जिनका 20 करोड़ में है और इन्होंने खरीदा है 5 करोड़ में। अगर ये है तो ये क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है? इसका मतलब है कि वे अपनी पोजीशन का दुरुपयोग कर रहे हैं, क्योंकि वो मेयर हैं देहरादून के, इसलिए वे ये प्रॉपर्टीज को सस्ते दामों में खरीद पा रहे हैं। लेकिन यदि ऐसा है तो ये बहुत बड़ी खतरे की घंटी है। भाजपा के नेता अपने विकास में लगे हैं और गलत तरीके से अपनी पोजीशन का, अपने पद का दुरुपयोग कर रहे हैं। पहले भी इनके नाम बार बार आए हैं कंट्रोवर्सीज में। इन्होंने अपने बेटे को किस तरीके से एक बहुत महँगी प्रॉपर्टी सस्ते रेट्स पे लीज पे दिलवाई थी, अपनी पत्नी को विधानसभा में नौकरी दिलवाई थी। तो ये सारी चीजें, इन चीजों का जवाब कौन देगा? suniluniyalgama जी को देना होगा। और भारतीय जनता पार्टी जिनके ये सदस्य हैं, जिनके ये जिस पार्टी से बिलोंग करते हैं, उनका जवाब अब तक इस पर नहीं आया। suniluniyalgama इस पे क्या कह रहे हैं वो एक अलग विषय है। चोर कभी अपने आप को चोर नहीं कहता और वो जरूरी भी नहीं है कि चोर हो, लेकिन भाजपा का क्या कहना है, क्योंकि भाजपा की सरकार है, भाजपा के पास पूरा सिस्टम है, तहकीकात कर सकती है, जांच कर सकती है और पता लगा सकती है कि सच्चाई क्या है। मगर क्या भारतीय जनता पार्टी की सरकार ये करेगी या suniluniyalgama को बचाएगी?